तो सबसे पहले हम बात करेंगे वारे रे ने ओबर टैकरंटे लिमिटेट के बारे में है अगर हम आज के दीन की बात करें तो च्छिम आज के दिन भी लग बञ 5% के low-grade. बागे पिछले 5 दिनों की बात करें, तो लगबग 14-15% डाउन, अगर हम एक मन्त की बात करें, रफली देखोगे, तो लगबग 20% डाउन है, और टॉप लेवल से देखोगे, तो लगबग 30-35% गिरावार देखने को मिलेगा, क्योंकि पिछले 6-7 दिनों से, मतलब पिछले 7 इस प्रक बाइब देखने को मिल सकता है और उसके पीछे का रिजन है कि इस सब्सक्राइब लगादा है कि यह सब्सक्राइब को 700 गेगाओर्ट का एक solar project मिला था, तो साय से ऐसा लगा था यह उम्मीद था, कि लगा था पिछले 6 दिनों से इस से, चिंट्राइब में, इस इसी एक तरफा गिरावाट के बीच में, इस प्रका के छोटे मोटे कंपन को प्रजेक मिला है, तो साइस ये गिरावाट की लोग सकता है, और फिर से अगें हमें अपर से की देखन को मिल सकता है, but unfortunately हमें ऐसा कुछ भी देखन को मिला नहीं, जो न्यूस कंपनी में है, तो न् सकता है, जिसके चलते हैं, मार्केट खुलते हैं, सिधा लोग से की लग्ति देखन को मिल जाते हैं, तो अब इसमें नेक्स क्या करना चाहिए, ये नेक्स का सवाल उनी के दिमाग मैरेजर ने श्टॉक को टॉप पे बाई किया और तेही देखके श्टॉक को बाई किया, मत अभी डबल और डबल होते जाएगा, तो फिर जिसने भाई कि अभी उनके पोर्टफियो में लगबाग 35% आउन है, तो उनकी दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा है कि इनको क्या करना चाहिए, तो अभी इस टॉक 35% लॉप करके अभी निकल जाना चाहिए, या बने रहना चाहिए, या फिर इस गिरावाट में और भी अब्रेज करना चाहिए, ताकि जो अब्रेज प्राइंग है आपका और नीचे आना चाहिए, तो सारे पॉन को स्टैबश्टर बिस्क्स करेंगे पर उससे पहले कंपनी में और एक इंपोर्टन अब्रेट है, उसको हम कवार कर है बर मैंजमेंट के यह भी मानना है की ग्रोटन फिर इंटन फैर कर चुक है, उमें भी अइंट्रोन पिरर गोलेख रहागा वह A424 से भी व ह्रूण को आपाइऄ को मिल सकता है उसमें की कमपनी की अब ही तक तो तीन आयाद 200 करों के कमपनी के order book है और 2.3 gigawatt आमें थ्रू कमपनी के EPC contact भी देखने को मिल जाता है और इस ही के चलते हैं मैंजमेंट ये एकस्पेट करेंगे चलना है जिस प्रकार की कमपनी के order book है अब बात करते दोस्तों उनकी लिए जिरों स्टॉक को बाइगा तो उनको बस इतना का चाहिए मैं पहले बोल चेको ये रिस्की कमपनी है आज भी अगर आप इसके वैलेशन को देखोगे तो सौट टाइम साब से ये आपको आज भी हारे वैलेशन भी नजर आएगा अगर यहां से भी और 30% गिर जाए ना तब भी इससे कोई भी फरक नहीं परता है तब भी एक नॉर्मल गिरावाट हो तो स्टॉक इसी परकास से चलते हैं क्योंकि आप देशाते हो कि स्टॉक टॉप लिवल से 35% गिरने के बाद भी एक साल वाले के पास आज भी 1100% की प्रॉफित हैं पांट साल वाले के पास 60,000% की प्रॉफित हैं तो इतनी जादा इसी के ज़ते स्टॉक में पहले से और जसमें ने का कि इसमें कुछ ऑपरेटर कभी चाल है और ने कुछ ज्यादा ओपर लेगे गए लेकिन फिर भी कंपणी फंडमेटर स्टॉक है कंपणी के बिजिएस बहुत ही कमाल किया और इसी के चलते आपने देखा उगा नाइटि में फिर बाइस आपने सब्रक्रा इसी के चलते जो स्टॉक पांच साथ से चली नहीं रहा था वो दो साल में इतने रॉकर्ट कैसा बन गया है तो सेम रिजर है कि company को business रितना मिल गया, sector को boost रितना मिल गया, इतने order company को मिल गया, तो income ग्रोहा, profit ग्रोहा, earnings ग्रोहा, तो stock price भी suit up हो गया, तो अब आपने जल्द बाइच में buy क्या होगा, high-revaluational stock जरू है, risky stock जरू है, बढ़ खराब बिल्कुँ भी निया, अगर आप hold करोगे, तो यह 3,000 तो, यह 3,000 क्या, यह फिर से 3,000 का आपको 6,000 और 6 का 12,000 भी long time में होती है, आपको देखिन को मिल गया, तो अच्छे company जरू बने रहो, हाँ, मतलब loss में निकलने वारी company तो इस renewable energy से जरूआ, जो भी company उनको और भी order मिलने वारे, सरकार के साथ से भी और private company के साथ से भी, तो आप इसके बार में जरू consider कर सकते हो, और तब चाहो, तो 35% discount में, छोटी से, क्योंकि छोटी company है, risky company है, क्योंकि गिनने के लिए और भी गिर सकता है, तो चाहो तो छोटा स मतब एक sideways momentum ही दिखा रहे है, चाहगराम एक मन की बाद, चाहगराम six मन की बाद, चाहगराम six मन की बाद, six मन में profit तो है, 200% की आपद, उसके बाद, पिछले four months से stock की consolidation में है, क्यों, क्योंकि इसकी पीछे का reason है, order, इन company के जो consistency है, ये जो stock सारे 5 साल में जो इतनी growth दिखा ह मतब सारे साथ 8,000% की growth, 70-80 company grow की है, 5 सालों में, इसके पीछे का reason है, consistency company को order मिलते हैं, और आपको याद होगा, मैं 3 मन पहले से एक point बोलता रहा हूँ, कोई जा रहे हो, KPA green में अच्छी बात है, लेकर note करने वाले चीज, कि ये company इतनी इसलिए भागते है, क्योंकि consistency company को order म मिलते ही जाता है, जब company को एक, दो मन अगर order ना मिले, तो stock एक sideways momentum में जाएगा, या तर कि stock अच्छी बात से गिरते होई भी देखने को मिल सकता है, तो क्या stock अभी गिरेगा, तो अभी इस हथे तो बिलको भी नहीं गिरेगा, क्यों कि stock इसलिए sideways momentum में है, 20, 21, 22 दिन से company को गिरा नहीं, क्यों कि दोस्तों, इस हपते दो दिन बात, आज 21 तारीक है, 23 में company के एक बहुत important data राएगा, जो इसमें company considerate करेंगे split, तो इसके लिए भी बहुत सरे लोग अपना position मना के रखते है, कि split अगर market के साफ से दिया, मानलो एक के बदे 5 दिया, एक के बदे 10 दिया तो buying आएगा, stock भागीगा, अगर मानलो एक के बदे 2 देता है, तो stock में अच्छे कासे गिरावार भी हो सकता है, और इसी की जएदे stock एक side-based momentum यह है, आप ऐसा बोस्तों कि 23 में, जो कि 2 दिन बात, Thursday की दिन, उसके बाद जो speed का announcement होगा, उसके बाद stock में आपको बड़े हल सकता है, आधर upside, आधर downside भी हो सकता है, तो इसलिए कि इसे को जाना है, तो अभी रुख जाओ, को इनकी 3rd में, यहनकी 3rd में सुन लो, उसके बाद stock की momentum को देख लो, उसके बाद आपको लगता है, कि जाना चीए, तब आप चाज़िस को बार में consider कर सकता है, और बाकी जैस सकता है, खासकर के IPP और CPV में, और इस से रेटरी कंपन को कितने सारे order मिला और सिर्फ इतना हैंगी, जो सरकार का target है, उस target को achieve करने के लिए यह company को और भी अच्छे का से आपको बड़े-बड़े project long time में मिलती हैं को मिल सकता है, अगर आपको इन सारे इस चीजे को पर trust है आपको लगता है, यह company grow करेगा, solar industry इसमें company को और भी धेरो सारे project मिलेगा, तो कोई जरूरी ने दोस्तों के 5 सार में company 80 गुना grow किया, 22 के stock अभी 2000 पे है, तो आगे grow नहीं कर पाएगा, डेफिनिटी grow करेगा, उपर से इतने भागने के बाद भी, अभी सिप 10-11,000 करों के market क्याता है, एक लाग भी जाने बाले है, फूचर में फूचर में लोग, इसके market cap, मतलब इतने बड़ी company बन सकते है, इतने potential इसके अंदर है, तो अगर आपको ऐसा लगता है, तो अगर आपको ऐसा नहीं लगता है, तो आप चाहँ तो इगनोर भी कर सकते हो, अगर आपके की बात करें, तो एक दमतार company, लेकिन उसकी साथ से देखा जाए, तो ये भी 2-3 दिने सो एक खराप अपने देरे, आज के दिन की बात करें, तो 5 सारे 5 पसंट आउन, 5 दिन में 7 पसंट, एक मन की बात करें, तो आप देख सकते हो कि bottom level से बाइं या था, क्यों की company के number की बा जाए, क्योंकि वो number आपको अच्छे लगते है, generally वो number अच्छे है, और number आपको खराब लगे, उसके बाद stock अगा दो दिन लगा तर भाग भी जाए, तो भी आपको फरक नहीं परना जाए, क्योंकि वो number आपको खराब लगे, same चीज मैंने किस में कहा था, Angelon Limited में, stock number के ब Long time में अच्छे number थे है, और जिस प्रका के company के size है, और जिस प्रका के 2 साल में इसने profit बना के दिया है, और जिस प्रका के इसकी valuation है, उसकी company में company ने short time के साथ से कुछ खास number दिखा है, फिर भी जिसको number अच्छे लगते है, long time में यह चीज चलते जाते है, छोटी company में यही प्रोब्लम है कि consistency बननी बात है, consistency बना, तो stock भी rocket के तरा consistency बनेगा, बट अच्छी company है, 2000 के करेबागर आ जाए, तो कोई चाहते है, इंटर करने के बार में भी consider का सकतो, अभी चाहते है, तो इंटर का सकतो, तो टॉप लिए से 700 पॉयंट डाउन है, 3000 के टॉप बना है चाह च्छोटे मोटे quality, ये मेरे साइट से कोई भी recommendation है नी, बट कोई सोच रहा है कि हमें multi-bagger return चीए, तो multi-bagger return, multi-bagger profit, आपको च्छोटी company देशाता है, च्छोटी company मतलब ये ethos जैसे company, 5000 करो के market क्याता है, मालो आने बहले 5-6 सालों में ये company 5000 करो का, 5000 करो बन जाता है, roughly मैं ब बारे में इस टाइप में जरूर कंसिडर कर सकते हैं, आखरी stock की बात करें तो काम देन venture limited, अगर हम आज की दिन की बात करें तो लगबग 10% आओ, अभी इस company शुरुआ था 2023 में, तब से लिका अभी तक 84% की तेज़ी और उससे भी ज़्यादे इंपोर्टन इसलिए है, क्य